नमस्कार बेने टाइम्स में आप सभी का स्वागते देखते आज की ताजा खबर जिले में मनाया गया विरांगना रानी अवंती बाई का बलिदान दिवस प्रतिवर्ष अनुसार इस वर्ष भी भारती स्वतंत्रता संग्राम की प्रतम महिला सेनानी विरांगना रानी अवंतिबाई का बलिदान दिवस 20 मार्च को जीला मुख्यालय में भवेरुप से मनाया गया। दानवीर स्वर्गे राम बाबु मोती उध्धान से सामाजिक रेली निकाली गई। सर्वसमाज के साथ ही सर्वसमाज के लोग विरांगना रानी अवंतिबाई के बलिदान दिवस कारेक्रम में सामिल हुए और उन्हें पुस्पांजली अर्पित किया। जिसमें नकेवल सामाजिक लोग अपितू सर्वसमाज के लोग एक एक कत्रा विरांगना रानी अवंतिबाई पर निऊचावर करने स्वेचिक रक्तदान करने उपस्तित हुए। स्वरूप में घोड़े पर सवार हुई जिनके पीछे उनकी सेना के रूप में लोधी समाज और सर्वस समाज की सैनीक सामिल रहे मैं सभी मर्दो के लोगों को लोधी समाज के लोगों को यहां इस करिक्रम में उपस्तित सभी लोगों को सबसे पहले बढ़ाई देता हूँ हमें बात देता हूँ कि यहां पर सभी समाज के लोग बालगाट जिले के उपस्तित होकर सहीद बिरांगना कवंती बाई को याद करके इस बात को ताजा कर दिये हैं कि सहीद भारत में बरसों बरसों तक जब तक सूरत चांद रहेगा सहीदों का नाम रहेगा रानी ओंती इन लोगों ने साविद किया है और लोगों ने जो लगबग 15 दिनों से साध्य दिवस्त मराने की तैयारी की थी आज लोगों को देखकर इतने भीड़ देखकर यह करक्रम सखल हुआ इस करक्रम में मुख्य रूप से हमारे स्थानी अवंतिवाई लोधी के हिक्टर और उन राजपूत रूपल जैन में लोधी इन लोगों ने आकर हमारे करक्रम में चार चांद लगाया है और हमारा यह करक्रम में मुख्य रूप से जो पतिवर्स एक रखदान सिविर लगाया जाता है यूवा हर वर्स जो रानी दें अपना कत्रा कत्रा देश के खातिर देश के हो आम के खातिर अपना बहाया ए आज आज मारा आच के दिल मारे समय का सरसमाज का युवा उनके लिए ब्लट देता है बलट चला कि अमानी करहों धागर से जाननी के साथ याद करता हूँ हूं जी बताए याज से कोरोना संकत है बाइट दी तुसी को देखते विए वज्य प्रदेस सासर्ने कर दोना संकत से बचने के लिए बालागाठ जीला किसाले को बित्पमेर न यापि जी जाई है पहला बलड इस बिकी वेन का भाव परिवार के सदस्यों के द्वारा दिया गया और मैं बाउपरिवार की ओर से, समस्त युवाव की ओर से मत्य प्रदेसासान का अबारवेट करता हूं कि उन्होंने बला अधिला को इस प्रकार की बिक्टी वेन देकर युवाओ के लिए आम जनता के लिए रखतदान करने के लिए जागरती पैदा करने के लिए अच्छी सुईदा पैदान के लिए